अगर बात करें tata motors की तो आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर हमें इनके कुछ कार्स के फेसलिफ्ट मॉडल्स भी देखने के लिए मिलने वाले हैं। बट आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं the most anticipated car launch जो कि अगले महीने होने वाला है tata nexon facelift के बारे में, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड है फॉर this car. सो आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे डिटेल में और मैं आप लोगों को बताऊंगा 10 ऐसे चेंजेस जो कि आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे tata nexon facelift के अंदर। और आप लोगों के लिए भी जानना ज्यादा जरूरी है कि कौन से हैं वो 10 चेंजेस जो कि हमें न्यू nexon के अंदर देखने के लिए मिलने वाले हैं। सो, सबसे पहले चेंज की अगर हम बात करें तो वो है न्यू फ्रंट फेसिया। अब tata nexon facelift के अंदर ना हमें इसका पूरी तरीके से जो फ्रंट डिजाइन है ना वो चेंज देखने के लिए मिल जाएगा। मैंने जो प्रीवियस वीडियोस भी आप लोगों के साथ शेयर किए हैं जिसके अंदर हमें इसकी स्पाइड इमेजेस आई हैं और लीक्ड इमेजेस मैंने आप लोगों को शेयर किए हैं, तो उसके अंदर भी आप लोग देख सकते हैं कि एक न्यू फ्रेश फ्रंट फेसिया देखने के लिए मिल जाता है। और ये ना कुछ वैसा है जो कि टाटा ने अपने ऑटो एक्सपो 2023 के अंदर कर्व के साथ में दिखाया था, जो कि कंसेप्ट मॉडल था। तो कुछ वहीं से ना इंस्पिरेशन लेकर इसका जो लुक है ना वो पूरा यहाँ पर बनाया गया है। ऊपर के साइड में हमें पूरा डीआरएल्स मिल जाएंगे और एक लाइट बार मिल जाएगा। स्प्लिट हेडलैम्प सेटअप आ गया। अगर हम अपने लेमैन वर्ड्स में बात करें तो स्प्लिट हेडलैम्प सेटअप है, यानी कि ऊपर की साइड में एलईडी डीआरएल और नीचे आपको हेडलैम्प्स देखने के लिए मिल जाएंगे। ग्रिल्स को चेंज कर दिया गया है, बम्पर को चेंज कर दिया गया है, नीचे स्किड प्लेट मिल जाएगी। तो ये सारे जो चेंजेस है वो हमें इसके फ्रंट में देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये पहला चेंज है जो कि हमें nexon के साथ में मिल जाएगा। वहीं अगर बात करें इसके सेकंड चेंज की तो वो है इसका न्यू रियर डिजाइन। अब जैसे कि इसका फ्रंट डिजाइन है, सेम चीज इसके रियर डिजाइन के साथ भी हमें देखने के लिए मिल जाएगी, यानी कि जो फ्रंट में हमें लाइट बार मिल रहा है वो सेम कॉन्टिन्यूटी हमें इसके रियर में भी देखने के लिए मिल जाएगी। एलईडी टेल लाइट्स यहाँ पर ऑफर किए जा रहे हैं और बीच में लाइट बार मिलेगा जो कि दोनों ही टेल लाइट्स को आपस में कनेक्ट करेगा। उसके बाद में टाटा का लोगो, साथ ही एक और बड़ा अपडेट है जो इसका वाइपर है ना, जो कि हमें रियर विंड स्क्रीन के ऊपर देखने के लिए मिलता था, अब वहां से उसको हटा करना ऊपर यानी कि स्पॉइलर के बिल्कुल अंदर की साइड में शिफ्ट कर दिया गया, जो कि हिडन वाइपर है, जैसे कि हमने Hyundai Tucson के अंदर देखा है। तो कुछ वैसा आपको यहाँ पर मिल जाएगा। nexon की स्प्लिट बैजिंग मिल जाएगी, साथ ही जो बम्पर है उसको रीट्वीक यहाँ पर कर दिया गया है। तो ये सारे जो चेंज है ना वो हमें nexon के साथ में देखने के लिए मिल जाएंगे। शार्क फिन एंटेना है, साथ ही जो स्पॉइलर है ना उसको भी काफी ज्यादा ब्यूटीफुली डिजाइन किया गया है। नेक्स्ट चेंज की अगर हम बात करें तो वो है इसका इंटीरियर। अब इंटीरियर ना काफी ज्यादा लॉट मोर प्रीमियम लगेगा आपको, क्योंकि अब इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स को ऐड कर दिया गया है। अब मैंने आप लोगों को प्रीवियस वीडियोस के अंदर भी दिखाया था कि इसके अंदर ना काफी सारे चेंज हमें देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि न्यू डैशबोर्ड डिजाइन है, साथ ही कलर स्कीम हमें नहीं मिलेगी, प्रीमियम ना जो अलग अलग चीज़ें हैं वो यहाँ पर मिल जाएंगी, जैसे टेक्नोलॉजी के हिसाब से भी, कंफर्ट के हिसाब से भी ना काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर अपडेट कर दी जाएंगी, जैसे कि इंफोटेनमेंट सिस्टम हो गया, गियर लीवर हो गया, इसका क्लस्टर मीटर हो गया, डैशबोर्ड पूरी तरीके से चेंज है, स्टिचिंग वर्क हमें यहाँ पर मिल जाएगा, कुछ सॉफ्ट टच पैडिंग्स वगैरह भी मिल जाएंगी। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर ऐड ऑन की जा रही हैं। और यहाँ पर ना साथ में अडास सूट जो है ना वो भी हमें देखने के लिए मिल जाएगा tata nexon facelift के अपडेटेड यानी कि न्यू वाले वेरिएंट और जो टॉप लाइन वेरिएंट्स होंगे वहां पर। नेक्स्ट चेंज की अगर हम बात करें तो वो है इसका न्यू HVAC कंट्रोल पैनल। अब यहाँ पर ना जो कंट्रोल पैनल है ना इसको टाटा ना ऑलरेडी पेटेंट करवा चुका है, यानी कि उनका पेटेंट है। और यहाँ पर ना एक हैप्टिक टच बटन जैसा ना जो एसी कंट्रोल है वो यहाँ पर दिया गया है और लेस यूज किया गया है फिजिकल बटन्स का। सो बेसिकली nexon के अंदर ना, अपडेटेड nexon के अंदर आपको फिजिकल बटन्स का काफी कम यूज देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि काफी ज्यादा अच्छी चीज है। दो टॉगल स्विचेस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, एक फॉर the blower unit और एक आपको टेम्परेचर के लिए, और बाकी आपको सारे ही हैप्टिक टच बटन्स मिलेंगे, same like fourth generation Honda City. So आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको इसका एसी चलाने में किस में ज्यादा मजा आएगा, न्यू वाली में या फिर पुरानी वाली में, कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट चेंज की अगर हम बात करें तो वो है इसका new touch screen infotainment system. अब यहाँ पर ना वही सेम इंफोटेनमेंट सिस्टम आने वाला है जो कि हमने अभी अपडेटेड सफारी में और हैरियर के रेड डार्क एडिशंस के अंदर देखा है ना, जिसके अंदर अडास आता है। उस वाले वेरिएंट का जो टच स्क्रीन है ना 10.25 वाला, वो यहाँ पर आएगा, जो कि फ्लोटिंग टाइप है, जिसके अंदर एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो, ये सारी चीज़ें हैं और भी अदर एडवांस फीचर्स हैं जो कि हमें यहाँ पर मिल जाएंगे। उसकी यूआई काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है चलाने में और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लगता है। एक प्रीमियम जो लुक है ना कैबिन के अंदर वो यहाँ पर ज़रूर आ जाती है। सो ये एक और अपडेट आपको यहाँ पर ज़रूर मिल जाएगा। नेक्स्ट चेंज की अगर हम बात करें तो वो इसका क्लस्टर मीटर। अब जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ना वो भी आपको यहाँ पर सेम सफारी और हैरियर के रेड डार्क एडिशंस वाला यहाँ पर मिलने वाला है, जिसके अंदर बीच में सेवन इंचेस की ना टीएफटी डिस्प्ले है और देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है, काफी सारे फीचर्स भी हैं इसके अंदर। तो वो सेम जो है ना हमें यहाँ पर भी देखने के लिए मिल जाएगा और एक काफी बड़ा अपडेट है for the new Nexon. Next change की अगर हम बात करें तो वो है इसका टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील। और देखते ही ना मैं खुद हिल गया क्योंकि काफी अच्छा स्टीयरिंग व्हील हमें यहाँ पर मिल जाता है। और ये स्टीयरिंग व्हील ना मैंने कर्व में देखा था, जो कि कंसेप्ट मॉडल ऑटो एक्सपो 2023 के अंदर दिखाया गया था ना, मैं इमेजेस यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। तो यही सेम स्टीयरिंग व्हील हमें वहां पर दिखाया गया था और वहां से ना इंस्पिरेशन लेकर कुछ यहाँ पर काफी सारी चीजें कैरी फॉरवर्ड की गई हैं। तो स्टीयरिंग व्हील एक वन है, उसमें से एक चीज है जो कि यहाँ पर कैरी फॉरवर्ड हुई है। और यहाँ पर आप देख सकते हो टू स्पोक के अंदर है और यहाँ पर ना बीच में एक बैकलिट है, यानी कि एक डिस्प्ले टाइप आप कह सकते हो, बैकलिट कहते हैं बेसिकली उसको, जिसके अंदर टाटा का लोगो ग्लो होगा। और अभी तक हमने ये सब चीज ना कहीं और नहीं देखे, तो टाटा पहला होने वाला है जिसने ये सब चीज करी है और देखने में काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। दोनों साइड में आपको ना टॉगल स्विचेस मिल जाएंगे जो कि देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लगते हैं। सो, आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको उसका स्टीयरिंग व्हील कैसा लगा।
नेक्स्ट चेंज की अगर हम बात करें तो वो है न्यू फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज जो कि हमें यहाँ पर nexon के साथ में देखने के लिए मिलने वाली है। अब न्यू फीचर्स आपको कौन कौन से मिलेंगे? 360 डिग्री कैमरा मिल जाएगा, फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे, वायरलेस चार्जिंग है, साथ में वेंटिलेटेड सीट्स यहाँ पर आ जाएंगी और अदर चीज़ों की अगर मैं बात करूँ तो अडास यहाँ पर आ जाएगा। नेक्स्ट चेंज की अगर हम बात करें तो वो इसका न्यू डैशबोर्ड डिजाइन। अब tata nexon facelift के अंदर ना जो इसका डैशबोर्ड है ना वो पूरी तरीके से रीडिजाइन किया गया है, टू टोन के अंदर हमें मिलेगा। हालांकि जो इसके डोर पैनल्स है वो एग्जैक्टली सेम है, बट कलर स्कीम यहाँ पर चेंज हो जाएगी। और उसके बाद में ना यहाँ पर हमें आ, कई जगह पर ना जो टेक्सचर्ड पैटर्न है ना वो यहाँ पर मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक देता है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को इमेज शेयर कर रहा हूँ जिसका क्रेडिट जाता है ऑटो कार इंडिया डॉट कॉम को, जिन्होंने इन इमेज को कैप्चर किया और हम लोग तक शेयर किया। तो आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताएं कि आपको इसका डैशबोर्ड डिजाइन कैसा लगा। नेक्स्ट चेंज की अगर हम बात करें तो वो इसका न्यू गियर बॉक्स। अब यहाँ पर ना अभी जो अभी तक जो न्यूज़ आ रही है ना वो ये है कि न्यू nexon के अंदर ना हमें जो गियर बॉक्स है ना, यानी कि जो डीसीए आता है अल्ट्रॉस के अंदर, वो यहाँ पर बोरो किया जाएगा, सेवन स्पीड डीसीए। तो अगर ये आ जाता है ना तो काफ़ी अच्छा अपडेट रहेगा। तो ये चीज़ भी एक अपडेट है जो कि हमें न्यू nexon के साथ में देखने के लिए मिलने वाली है। नेक्स्ट चेंज की अगर हम बात करें तो वो है मैकेनिकल अपडेट्स। अब न्यू nexon है तो यहाँ पर लाजमी है कि कुछ मैकेनिकल अपडेट्स भी किए जाएंगे, जैसे कि इसके सस्पेंशन के लिए for the better ride quality और भी अदर चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर किए जाएंगे for the new new Nexon. But अभी तक कोई और अपडेट यहाँ पर नहीं आया, बट मेरे हिसाब से जो सस्पेंशन है वो भी यहाँ पर अपडेट होने वाला है। साथ ही और भी अदर चेंजेस चेंजेस हैं जो कि हमें nexon के साथ में देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों आप लोग कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं फॉर द न्यू nexon, मुझे कॉमेंट करके बताएं। और ये थे वो टोटल दस चेंजेस जो कि आप लोगों को न्यू nexon के साथ में देखने के लिए मिलने वाले हैं। सो दोस्तों आप लोग अभी ओल्ड nexon को बाय करना चाहेंगे या ये चेंजेस देखने के बाद न्यू nexon की तरफ भागेंगे, मुझे कमेंट करके फटाफट से बताएं। साथ ही इस वीडियो को फटाफट से शेयर कर दें अपने फेसबुक ग्रुप्स में, अपने व्हाट्सएप फ्रेंड्स के साथ। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।